Hello friends, welcome to my channel. आज Ajwain का पौधा हम कटिंग से कैसे आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो ये देखिए, मैंने तीन चार कटिंग्स ली हैं, मेरे पास इसके और भी दो तीन प्लांट्स हैं, तो मैं वहीं से ये कटिंग लेके आई हूँ। और ये विंटर्स में और वैसे किसी भी सीजन में सीज़न में इसको आप ग्रो कर सकते हैं। बस इसको बारिश में पानी से आपने अगर बचा लिया तो ये सालों साल आपके पास रहता है। और बहुत ही ईजी टू ग्रो plant है, सक्लेंट फैमिली का प्लांट है। तो ये मैं इसकी कुछ कटिंग्स ले आई हूँ। ये काफ़ी टाइम से विंटर्स में नेग्लेक्टेड पड़ा हुआ था, तो आज मैंने सोचा क्यों ना इससे भी एक प्लांटर तैयार किया जाए। तो सॉइल मैंने इसमें लिया है जो गार्डन सॉइल है नॉर्मल, और इसमें जो आप ये छोटे छोटे पीसेस देख रहे हैं, ये मूंगफली के छिलके इसमें मैं थोड़े से क्रश करके वो मिला दिए मिट्टी को थोड़ा सा लाइट करने के लिए। तो ये मैंने इसकी कुछ कटिंग्स ली हैं। और ये एक प्लांटर है, ये भी मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। ये बेसिकली ये मिंट फैमिली का प्लांट है। इसमें जो oregano हम पिज़्ज़ा में और पास्ता में यूज़ करते हैं, तो उसमें जो लीव्स होते हैं, तो उसमें पुदीना, Ajwain, oregano, इन सब चीज़ों का मिक्स होता है। तो इसके लीव्स में आप ये देख सकते हैं, ये काफ़ी वेलवेटी इसका टच होता है और हल्का से इसको हम टच करते हैं तो हाथों से खुशबू आने लग जाती है Ajwain जैसी। और ये देखिए, अब ये विंटर्स में भी ये इसमें छोटी छोटी नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। तो ये धूप में, छाया में, हर जगह पे सर्वाइव कर जाता है। बस इसको थोड़ा सा बारिश से अगर आप बचा लेते हैं तो फिर ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता। तो मैंने एक छोटा सा प्लांटर लिया, ये छोटे से छोटे प्लांटर में भी और बड़े से बड़े कहीं पे भी लगाइए, और ये सालों साल चलता है फिर। और ये इसमें मैंने तीन चार कटिंग्स ली हैं। इसको कुछ नहीं करना है, बस आपको नीचे से दो तीन लीव्स निकाल दीजिए, और जो कम से कम दो या तीन नॉड एरिया इसका मिट्टी में ज़रूर जाना चाहिए, तभी इसमें रूटिंग स्टार्ट होती है। बस इसको बहुत हल्के हाथों से इसमें दबा दिया है मैंने, और इसमें मैं बहुत सारी तीन चार कटिंग्स इसमें लगाऊंगी। तो फिर ये गमला, ये पॉट जल्दी से बहुत जल्दी ग्रो होता है, ये एकदम से भर जाएगा। और इसके एक भी लीफ भी, ये जेड प्लांट की तरह बिल्कुल इसके लीफ भी जो है वो सूखेंगे नहीं, और ये ऐसे ही हरा रहेगा। और इस तरह से हमारा एक ब्यूटीफुल सा एक और पॉट तैयार हो जाएगा प्लांटर। तो इसको आप अपने घर में ज़रूर लाइए, और चाय बनाने के लिए, ग्रीन टी बनाने के लिए ये बहुत ही अच्छी खुशबूदार इससे चाय बनती है। बहुत से लोग इसे पकौड़े वगैरह बनाते हैं, वैसे मैंने पकौड़े कभी नहीं बनाए हैं, पर हाँ चाय मेरे घर में ज़रूर डिफरेंट टाइप की बनती है, green tea, rose tea, hibiscus tea.
तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और ये इतना ईजी टू ग्रो है, आप इसको मिट्टी में सॉइल में अगर ऐसे भी ये गिर गया है टूट के तो आप देखेंगे कुछ टाइम के बाद इसमें रूट्स आनी स्टार्ट हो जाती हैं। बल्कि मैंने ये अभी देखा, ये इसकी जो दो चार ऐसे स्टेम ब्रांचेस थी, ये टूट के गिरी हुई थी मेरे जेड के प्लांट प्लांटर में, और वहाँ से मैं इसको उठा के लेके आई हूँ और उसमें भी रूटिंग स्टार्ट हो गई थी। तो इस तरह से छोटे छोटे प्लांटर्स में बहुत सारी कटिंग्स लगाई है एक साथ, और ये कटिंग्स, एक भी कटिंग इसकी फेल नहीं होती है, ये मेरा एक्सपीरियंस है। और इसको किसी भी तरह की मिट्टी में, सॉइल में आप लगा दीजिए, किसी भी तरह के पॉट में लगा दीजिए, और ये फिर ये सालों साल आपके साथ रहता है। और ये देखिए, एक छोटी सी ये कटिंग है, ये टूट के गिर गई थी, इसको भी मैं लगा देती हूँ, इसमें से भी एक दो ब्रांचेस आनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो ये इतना इजी टू ग्रो plant है, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इसमें। आप जस्ट इसके पास से निकल जाइए और इसके लीफ को हाथ से टच भी करेंगे ज़रा सा तो आपके हाथों में खुशबू आनी स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरह से एक ही प्लांट से बहुत सारे, जितने चाहें आप उतने प्लांटर्स बना सकते हैं। क्योंकि ये सकुलेंट फैमिली का प्लांट है तो ज़रूरी नहीं है आप इसको अभी किचन में यूज़ करें ना करें, बट लेकिन आप उसको अपने कलेक्शन में ज़रूर ऐड कर सकते हैं। तो अगर आपको अच्छा लगा तो like and subscribe my channel and thanks.